नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, दुनिया में हर कोई अपनी एक अलग ही पहचान बनाना चाहता है। jyotish शास्त्र के अनुसार ऐसा माना जाता है, किसी भी व्यक्ति के नाम का पहला अक्षर उसके स्वभाव, व्यक्तित्व और उसके भविष्य के बारे में काफी कुछ बताता है। आज हम आपको कुछ ऐसे खास अक्षरों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में jyotish शास्त्र भी मानता है कि इन अक्षरों के नाम वाली लड़कियां जन्म से ही भावुक, कोमल और साफ मन होती हैं, जो कभी किसी का बुरा नहीं सोचती, दूसरों की मदद को आगे रहती हैं और अपने जीवन साथी से बेहद प्रेम और हर सुख दुख में उनका साथ निभाने वाली होती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इन्हीं कुछ विशेष नाम के अक्षरों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, ए नाम वाली लड़कियां। दोस्तों, jyotish शास्त्र के अनुसार ऐसा माना जाता है कि जिनका भी नाम ए अक्षर से शुरू होता है वो लड़कियां मन की बहुत साफ होती हैं। इसके साथ ही काफ़ी इमोशनल भी होती हैं। ये विश्वास पात्र होती हैं, जिस कारण इन पर आसानी से यकीन किया जा सकता है। ये अगर किसी से कोई वादा करती हैं तो अपने द्वारा किए गए हर वादे को पूरी सच्चाई और ईमानदारी से निभाती हैं। ये अपनी बातों और इरादों की पक्की होती हैं। अपनी सहनशीलता और सौम्य व्यवहार से ये सबका दिल जीतने में माहिर होती हैं। नंबर दो, बी नाम वाली लड़कियां। दोस्तों, jyotish शास्त्र के अनुसार जिनका नाम बी अक्षर से शुरू होता है, ऐसी लड़कियां अधिक भाग्यशाली मानी जाती हैं। ये सरल और दयालु स्वभाव की होती हैं। इस अक्षर वाली लड़कियां अपने जीवन साथी को हमेशा खुश रखती हैं। दूसरों के लिए इनके दिल में दया और इज्जत की भावना भरी होती है। स्वभाव से ये बेहद संवेदनशील होती हैं। किसी को धोखा देने के बारे में नहीं सोचती। घर और बाहर के कार्यों में खूब दक्ष होती हैं। इनका हंसमुख स्वभाव सबको इनकी ओर आकर्षित करने वाला होता है। ये समाज में अपने अच्छे कार्यों और व्यवहारों के लिए जानी जाती हैं।
नंबर तीन, डी नाम वाली लड़कियां। दोस्तों, जिन लड़कियों का नाम डी अक्षर से शुरू होता है, ऐसा कहा जाता है कि ऐसी लड़कियां बहुत अधिक भाग्यशाली होती हैं। ये जिस भी घर में जाती हैं, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से उस घर को स्वर्ग बना देती हैं और उस घर को धन दौलत और मान सम्मान से भर देती हैं। ये दिल की साफ होती हैं। अपने शत्रु के लिए भी इनके दिल में कोई बैर नहीं होता। कोई इनके साथ कितना भी बुरा क्यों ना करे, ये फिर भी उसका बुरा नहीं सोचती। दूसरों की मदद करना इन्हें पसंद होता है। खुद भले ही ये कितनी भी परेशानी से क्यों ना गुजर रही हो, लेकिन इस बीच कोई ज़रूरतमंद आ जाए तो ये उसकी मदद जरूर करती हैं और अपने व्यवहार से ये सबका दिल जीत लेती हैं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में। तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.